ओके स्टूडेंट्स, हम लोग बात कर रहे थे compound interest टॉपिक की और उसी में जो हम लोग सीआई कैलकुलेट करने वाले क्वेश्चंस हैं, कई सारे क्वेश्चंस हम लोग कर चुके हैं। एक क्वेश्चन प्रैक्टिस के तौर पर और हमने ले लिया जिससे कि ये चीज़ें हमारी बहुत बहुत क्या हो जाए, बेहतर हो जाए। तो चलिए देखिए क्वेश्चन जो हमने लिया है वो क्या लिया है। आ, जो प्रिंसिपल गिवन है वो 25,600 है, रेट ऑफ interest है six one by four percent per annum. तो टू इयर्स का, थ्री इयर्स का, टू ईयर टू मंथ्स का, टू ईयर एट मंथ्स का, वन ईयर नाइन मंथ्स का, वन ईयर सिक्स मंथ का, वन ईयर फोर मंथ्स का, टू ईयर फोर मंथ्स का सीआई क्या होगा। जैसे कि आप सब बहुत अच्छे से इसको देख चुके हैं, कैसे करते हैं इन क्वेश्चंस को, चल देखते हैं। देखिए प्रिंसिपल बच्चों कितना है 25,600, रेट ऑफ interest कितना सिक्स वन बाई फोर परसेंट, और सिक्स वन बाई फोर परसेंट को आप सब लोग जानते हैं six one by four percent क्या होता है, किसी भी नंबर का वन बाई सिक्सटीन होता है। क्या होता है वन बाई सिक्सटीन। कैसे इसको हम लिख सकते हैं सिक्स फोर जा twenty four one twenty five by four, percentage में चेंज करना है तो अपॉन में हंड्रेड कर देंगे, तो ट्वेंटी फाइव फोर जा फोर फोर जा सिक्सटीन, कितना आ गया वन बाई सिक्सटीन आया कि नहीं आया। मीन सिक्स वन बाई फोर परसेंट का मतलब ये होता है कि अगर हम किसी भी नंबर को सिक्सटीन से डिवाइड कर दें, किसी भी नंबर को सिक्सटीन से डिवाइड कर दें, इट मीन्स ये उसका क्या हो जाता है six one by four percent. Clear है ना। तो जैसे कि यहाँ पर rate of interest six one by four percent per annum दिया है, तो चलिए हम यहाँ पर स्लैब बना लेते हैं। फर्स्ट स्लैब की अगर हम बात करें तो प्रिंसिपल है twenty five thousand six hundred, six one by four percent इसका निकालना है। सिक्स वन बाई फोर परसेंट का मतलब अभी हमने बताया क्या, वन बाई सिक्सटीन होता है। किसी भी नंबर को सिक्सटीन से डिवाइड कर दो, सिक्सटीन से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड आ जाएगा। मीन्स फर्स्ट ईयर में जो interest बनेगा वो कितना बनेगा सिक्सटीन हंड्रेड। इसी तरीके से अगर हम बात करें सेकंड ईयर की तो बच्चों इतना तो मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि ये प्रिंसिपल पर मिलने वाला interest है, साथ में interest पर भी interest मिलता है। तो सिक्सटीन हंड्रेड को फिर से सिक्सटीन से डिवाइड कर देंगे, है ना। तो सिक्सटीन हंड्रेड का six one by four percent मतलब सिक्सटीन से डिवाइड करना तो कितना हो जाएगा हंड्रेड। क्लियर है। थर्ड स्लैब की अगर बात करें तो थर्ड स्लैब में क्या हो जाएगा, इतना तो मिलेगा ही मिलेगा, ये प्रिंसिपल पर मिलने वाला interest है, प्लस इसका भी वन अपॉन सिक्सटीन मतलब हंड्रेड, इसका भी वन अपॉन सिक्सटीन मतलब हंड्रेड, तो हंड्रेड यहाँ पर मिला, हंड्रेड यहाँ पर मिला, तो कितना हो गया हंड्रेड हंड्रेड टू हंड्रेड, प्लस इसका, इसका भी वन बाई सिक्सटीन करेंगे तो कितना आ जाएगा, सिक्स पॉइंट टू फाइव आ जाएगा। तो ये तीनों स्लैब बन गई। देखिए फर्स्ट ईयर में हमको इतना interest मिल रहा है, सेकंड ईयर पर हमको इतना मिल रहा है, थर्ड ईयर पर इतना मिल रहा है, हर बार बढ़ के मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। चलिए अब स्लैब बन गई, अब हमें आंसर देने, तो टू ईयर का compound interest क्या बनेगा, टू इयर्स, टू इयर्स बच्चों हमारे यहाँ से लेकर यहाँ तक कंप्लीट हो रहा है, तो टू इयर्स का कितना बना, सिक्सटीन हंड्रेड, सिक्सटीन हंड्रेड कितना हो गया, thirty two hundred and hundred, thirty three hundred कितना हो गया बच्चों, थर्टी थ्री हंड्रेड हुआ। बात करें थ्री इयर्स के, तो थ्री इयर्स में कितना हो गया, sixteen hundred, sixteen hundred, sixteen hundred, sixteen, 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 forty eight hundred and two hundred, five thousand one hundred six point two five, तो ये हो जाएगा five thousand one hundred six point two five. Clear है। अब बात करते हैं टू ईयर टू मंथ्स के। टू ईयर टू मंथ्स, देखिए टू ईयर टू मंथ्स का मतलब क्या हुआ, टू इयर्स तो कंप्लीट है, मतलब टू इयर्स का तो हमें interest मिलेगा ही मिलेगा। अब टू मंथ्स हैं, इसको ईयर्स में कन्वर्ट करना, तो देखिए पूरे साल में ट्वेल्व मंथ होते हैं, तो टू मंथ्स में अगर हम ईयर को कन्वर्ट करें तो two upon twelve means one by six year हुआ, हुआ कि नहीं हुआ। मीन्स जैसे ये लिखा है टू ईयर टू मंथ्स, तो इसका मतलब ये हुआ कि टू इयर्स का तो हमें पूरा मिलेगा, लेकिन थर्ड ईयर पे जो भी मिलना है इसका वन बाई सिक्स मिलेगा, है ना। तो टू इयर्स का पूरा और इसका वन बाई सिक्स है ना, तो इसका वन बाई सिक्स कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, पहले ये देख लो, सिक्सटीन हंड्रेड, सिक्सटीन हंड्रेड कितना हो गया, thirty two hundred and hundred, thirty three hundred. अब इसका सबका यह थर्ड ईयर पर कितना मिल रहा है, sixteen hundred and two hundred, eighteen hundred six point two five, eighteen hundred six point two five. अब इसका अपॉन सिक्स कर देंगे, छठवां हिस्सा मिलना है, अपॉन सिक्स कर देंगे तो कितना मिलेगा, three hundred one point three hundred one point eight point zero eight, है ना। तो यहाँ तक कितना मिल चुका था, thirty three hundred, three hundred one हो गया, तो thirty six hundred one, thirty six hundred one point zero eight. Clear है। तो इस तरीके से हमने इस पूरे का इस साल जितना भी मिलना था उसका वन बाई सिक्स कर लिया, जो कि आया three hundred one point zero eight. तो दो साल का इतना पूरा मिला, इसका वन बाई सिक्स, तो यहाँ तक कितना हो गया था, thirty two hundred and one hundred, thirty three hundred और three hundred one point zero eight ये हुआ, तो कितना हो गया thirty six hundred one point zero eight हुआ। क्लियर। अब बात करते हैं टू ईयर एट मंथ्स के, तो फिर से वही बात, टू इयर्स का तो पूरा पूरा मिलेगा, एट मंथ्स का मतलब क्या हुआ, एट अपॉन ट्वेल्व कर देंगे, एट अपॉन ट्वेल्व क्या होता है, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, टू बाई थ्री ईयर्स। मतलब टू ईयर एट मंथ्स का मतलब ये हुआ कि दो साल का तो पूरा मिलेगा, लेकिन ये जो थर्ड ईयर का मिल रहा है इसका टू थर्ड मिलेगा। तो कितना मिल रहा था टोटल, eighteen hundred six point two five, इसका टू थर्ड करेंगे, टू थर्ड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, ये टू थर्ड करने पे ये हो जाएगा आपका, थ्री से डिवाइड करेंगे तो सिक्स, थ्री से डिवाइड करेंगे थ्री सिक्स eighteen, six hundred two point zero eight into two, है ना बच्चों। ये यहाँ पे फोर आएगा, ये वाला फोर आएगा, इसको थोड़ा सा रेक्टिफाई कर लें, यहाँ पे फोर आएगा, है ना। इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एट जा सिक्सटीन हो गया, टू टू जा four, two zero zero, two six जा ट्वेल्व, कितना आ गया twelve hundred four point sixteen. तो ये हो जाएगा देखिए थर्टी टू हंड्रेड, तो ये हो गया वन हंड्रेड, ये थर्टी थ्री हंड्रेड हो गया और twelve hundred four point sixteen ये हो गया, तो थर्टी थ्री हंड्रेड और twelve hundred, forty five hundred four, forty five hundred four point one six. Clear है। बात करते हैं वन ईयर नाइन मंथ्स की। तो वन ईयर नाइन मंथ्स का मतलब, नाइन मंथ्स का मतलब बच्चों क्या होता है, nine upon twelve, nine upon twelve का मतलब हो गया थ्री बाई फोर ईयर। तो वन ईयर नाइन मंथ्स का मतलब ये हुआ कि वन ईयर का तो पूरा मिलेगा बट इसका थ्री फोर्थ मिलेगा। तो इसका थ्री फोर्थ कितना हुआ ट्वेल्व हंड्रेड और इसका थ्री फोर्थ कितना हुआ twenty five, seventy five, sorry इसका थ्री फोर्थ कितना हुआ सेवेंटी फाइव, तो कितना हो गया सिक्सटीन हंड्रेड और twelve hundred, sixteen and twelve, twenty eight hundred seventy five, twenty eight hundred seventy five rupees. Clear. इसी तरीके से बात करें वन ईयर सिक्स मंथ की, सिक्स मंथ का मतलब होता है हाफ ईयर। तो वन ईयर सिक्स मंथ का मतलब होगा कि वन ईयर का तो पूरा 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 मिलेगा, इसका हाफ मिलेगा। तो इसका हाफ करेंगे तो बच्चों कितना हो गया एट हंड्रेड, इसका हाफ करेंगे तो फिफ्टी, तो कितना हो गया सिक्सटीन हंड्रेड और eight hundred, twenty four hundred fifty, कितना हो गया ट्वेंटी फोर हंड्रेड फिफ्टी। सही है। One year four months, one year four months, देखिए फोर मंथ्स, फोर मंथ्स को ईयर में बदलेंगे तो four upon twelve means one by three year, one by three year. तो जैसे कि बोल रहा है वन ईयर फोर मंथ्स, इसका मतलब वन ईयर का तो पूरा पूरा है बट इसका हमें वन थर्ड मिलेगा, तो सिक्सटीन हंड्रेड और ये वन हंड्रेड सेवनटीन हंड्रेड हो गया। सेवनटीन हंड्रेड का वन थर्ड करेंगे तो सेवनटीन हंड्रेड का वन थर्ड करेंगे कितना है थ्री फाइव जब फिफ्टीन, थ्री सिक्स है एटीन, थ्री सिक्स है eighteen, five sixty six point six, है ना। तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड ये मिला और five hundred sixty six point six six ये मिला, तो हो जाएगा sixteen hundred plus five hundred sixty six point six, twenty one hundred, twenty one hundred sixty six point six ये हो गया। क्लियर है। अब इसी तरीके से बात करते हैं टू ईयर फोर मंथ्स की। टू ईयर फोर मंथ्स मतलब दो साल का हमें पूरा मिलेगा बट इधर का हमें वन थर्ड मिलेगा। तो ये टोटल कितना हो रहा था थर्ड ईयर पे हम मिल रहा था 1806.25। अब इसका वन थर्ड करना है, थ्री से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा ये six hundred two point zero eight.
है ना। तो वन टू ईयर फोर मंथ्स का, तो टू ईयर में कितना बन रहा था, sixteen hundred, sixteen hundred, thirty two hundred और वन हंड्रेड, थर्टी थ्री हंड्रेड, और इधर ये कितना मिल गया, six hundred two point zero eight और मिल गया, तो thirty three six thirty nine hundred two, thirty nine hundred two point zero eight. इस तरीके से बच्चों आपने देखा कि इतना कॉम्प्लिकेटेड नंबर्स थी और इस तरीके से टाइम पीरियड यहाँ पर दिया गया था, तो बहुत आसानी से हम लोगों ने सॉल्व कर लिया। तो उम्मीद करते हैं कि अब इस तरीके के क्वेश्चन में कभी कोई प्रॉब्लम आपको, कभी कोई डाउट, कभी कोई प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती है। हमने ऐसे ऐसे डिजिट यहाँ पर लाए जो आपके लिए बड़ा कॉम्प्लिकेटेड महसूस करते हैं, इसीलिए हमारी कोशिश थी कि हम कॉम्प्लिकेटेड पोर्शन भी आपके सामने लेकर आएँ, जिससे कि आप बहुत आसानी से उन चीज़ों को भी एब्जॉर्ब। सिंपल सा फंडा है, सिंपल सी बात है, जो पहले क्वेश्चन में बताई वही दूसरे क्वेश्चन में, वही तीसरे, और ये चौथा क्वेश्चन था उस टाइप का, तो जिससे कि और भी सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। बिल्कुल भी परेशान नहीं होना कि क्या टाइम पीरियड दिया है, क्या रेट ऑफ interest दिया है, ऐसे कुछ भी नहीं। आपके सामने एक एक चीज़ है और एक एक चीज़ को हमने यहाँ बाकायदा डिस्कस किया है, जिससे कि आपका जरा सा भी कंफ्यूजन दूर हो जाए। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चन भी बहुत बहुत बेहतर तरीके से आपको समझ में आ गया होगा, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं। तो चलिए अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। ओके स्टूडेंट्स, जैसे कि अभी हम लोगों ने ये क्वेश्चंस किए जहाँ पर different different time period, different different rates of interest की बात बताई गई थी और फिर हम लोगों ने उन क्वेश्चंस को सॉल्व किया, सी आई कैलकुलेट किया। अब हम लोग अगले टाइप के क्वेश्चंस की बात करते हैं जो गुनी से रिलेटेड होते हैं। कोई भी धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से इतने समय में इतनी गुनी हो जाती है, तो इतने गुना होने में कितना समय लगेगा, इस तरीके के जो क्वेश्चंस होते हैं। तो चलिए लिखते हैं यहाँ पर एक question. A certain sum of money, a certain sum of money becomes three times of itself, of itself in seven years at CI. Then in how many years, then in how many years, how many years it will become, it will become Twenty seven times, twenty seven times. एक क्वेश्चन ये, एक और लिख लेते हैं। A certain sum of money, a certain sum of money becomes 2 times of itself in 11 years at CI. Then in how many years, then in how many years it will become, it will become 16 times of itself, 16 times of itself. सही है ना? चलिए ये दो क्वेश्चंस लिखे बच्चों। पहला जो क्वेश्चन लिखा उसका क्या मतलब है? A certain sum of money becomes 3 times of itself in 7 years at CI. एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से, एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 7 वर्षों में 3 गुनी हो जाती है। ऑफ इटसेल्फ का मतलब जितनी है उसकी 3 गुनी हो जाती है, 7 वर्षों में 3 गुनी हो जाती है। Then in how many years, तो कितने वर्षों में it will become 27 times, तो ये कितने वर्षों में 27 गुनी हो जाएगी, ठीक है ना। दूसरा क्वेश्चन क्या है? A certain sum of money becomes 2 times of itself in 11 years. एक धनराशि 11 वर्षों में 2 गुनी हो जाती है चक्रवृद्धि ब्याज की दर से, तो ये कितने वर्षों में 16 गुनी हो जाएगी। दोनों क्वेश्चन एक जैसे हैं, बस हमने डिजिट चेंज किया है। दोनों क्वेश्चन का जो नेचर है वो बिल्कुल सेम है और इस तरीके के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, बट बहुत आसान होते हैं करने में ये क्वेश्चन। तो चलिए देखते हैं क्या करना है। बहुत, बहुत ही, बहुत ही बिंदास तरीका बता दे रहे हैं, ऐसा तरीका बता दे रहे हैं कि जो आपसे कभी ना तो गलत होगा और सबसे बड़ी बात 4 से 5 सेकंड में आपके क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, ठीक है। 100% एक्यूरेसी के साथ आंसर आएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन समझ गए ना। चलिए देखते हैं क्या करते हैं, ध्यान देना। यहाँ पर बोल रहा है 3 गुना, 3 गुने की बात कर रहा है कितने साल में बच्चों? 7 साल में। 3 गुने की बात कर रहे हैं 7 साल में, और पूछा क्या गया है 27 टाइम्स, 27 टाइम्स। तो 27 जो है बच्चों उसको हम लोग क्या लिख पाते हैं, 3 की पावर 3 लिखते हैं कि नहीं लिखते हैं? 3 3 या 9 3 या 27, तो 3 की पावर 3। बस इस टाइम का जो टाइम दिया है 7 ईयर्स, उसका इससे मल्टीप्लाई कर दो, तो 7 ईयर्स इंटू 3 करेंगे तो कितना आ जाएगा, 21 ईयर्स, तो इस क्वेश्चन का आंसर बच्चों क्या आ जाएगा, 21 ईयर्स, है ना। 3 से 4 सेकंड में आंसर आया कि नहीं? बस ध्यान क्या रखना है, 3 गुना दिया था, 3 गुने के लिए कितना समय दिया था, 7 साल। पूछा क्या गया है, 27, तो 27 को इसकी पावर में कन्वर्ट करके लिखो। यहाँ पर जो नंबर इसको बेस लेकर चलना, तो 3 की पावर 3 होता है और पावर में जो नंबर आ जाए उसको टाइम से मल्टीप्लाई कर दो, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन ईयर्स। इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर आ गया। अब बात करते हैं नेक्स्ट, 2 गुना कितने साल में हो रहा है बच्चों, 2 गुना होने में कितना समय लग रहा है, 11 साल। 2 गुना होने में 11 साल, पूछा क्या गया, 16 टाइम्स। 16 को हम लोग लिख सकते हैं 2 की पावर 4, बेस 2 है तो बेस में 2 ही होना चाहिए। 2 की पावर क्या होता है, 4, 2 टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन होता है, तो 2 की पावर 4। अब यहाँ पर 11 ईयर से पावर में 4 है तो 11 का 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, 44 ईयर्स। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा बच्चों, 44 ईयर्स। तो इस तरीके से देखा आपने 3 से 4 सेकंड में कितने बिंदास तरीका है, कितना बेहतरीन तरीका, नायाब सा तरीका आपको बता दिया, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं, कभी कोई इश्यू नहीं आएगा। तो उम्मीद करते हैं कि इस तरीके का क्वेश्चन जब आ जाएगा तो आप 3-4 सेकंड में 100% एक्यूरेसी के साथ ही क्वेश्चन कर लेंगे। तो ये जो क्वेश्चन है ये भी बहुत पूछा जाता है, सीआई वाला तो डेफिनेटली पूछा ही जाता है, लेकिन उसके बाद ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। अभी आगे जो हम और कुछ क्वेश्चंस कराएंगे वो सब भी पूछे। मीन्स हमारा उद्देश्य है आपके पास हर तरीके का एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन आप पहुंचे, जिससे कि आपको पढ़ाई का पूरा का पूरा लाभ मिले, आप सिलेक्शन के ज़्यादा से ज़्यादा करीब हों। तो उम्मीद करते हैं बच्चों कि ये दोनों क्वेश्चंस बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गए होंगे, कहीं कोई समस्या नहीं। और समझ में भी क्यों नहीं आएंगे, क्योंकि इतना आसान सा तरीका है। और उससे भी बड़ी बात तो ये है कि आप इतना बढ़िया से सीखते हैं। भाई सबसे बड़ी बात ये होती है कि हम चाहे लाख प्रयास कर लें, हम बहुत अच्छा कर लें, लेकिन अगर आप साथ नहीं देते हैं तो हमारा सब कुछ बेकार होता है। लेकिन यहाँ पर अगर चीज़ें बहुत अच्छी हो रही हैं तो उसका सारा का सारा श्रेय, सारा का सारा क्रेडिट हम आपको देते हैं कि आप इतने अच्छे हैं, आप इतने अच्छे मन से हमारी चीज़ों को, हमारे कॉन्सेप्ट्स को, हमारे द्वारा बताई गई चीज़ों को, हमारे द्वारा बताए गए जो छोटे-छोटे तरीके होते हैं उन पे बहुत अच्छे से फोकस करते हैं, उन पे बहुत अच्छे से ध्यान देते हैं, इसलिए वो चीज़ें बहुत बहुत बेहतरीन होता, हो, होती चली जाती हैं। और आपको ऐसा लगता है कि जो मैथ चल रही वो बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत अच्छा यहाँ पर सर बता रहे हैं, बहुत अच्छे से सब कुछ एक्सप्लेन हो रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चन अब कभी आपसे गलत नहीं होगा, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए इन क्वेश्चंस के बाद हम लोग बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस की। हाँ तो बच्चों, जैसे कि बात यहाँ पर चल रही थी कि जो 3 इयर्स का डिफरेंस होता है सी I S I का, ये होता है D equal P R square upon hundred square into R plus three hundred upon hundred, ये होता है डिफरेंस 3 इयर्स का एस I C I का। और ये जो क्वेश्चन है find the difference between C I and S I for 3 years for rupees 80,000 with the rate of interest 5% per annum. तो देखिए प्रिंसिपल दिया है 80,000, टाइम दिया है 3 इयर्स, रेट ऑफ interest दिया है, सबकी वैल्यू रखनी, तो डी की डी प्रिंसिपल की वैल्यू एट्टी थाउजेंड हो गई। रेट ऑफ interest 5 दिया तो 5 का square 25 upon 100 square means 100 into 100 into 100 plus R, 300 plus R मतलब 305 हो गया अपॉन 100। बस इसको सॉल्व करना है, है ना। तो 202040 यहाँ से कैंसिल हो गया, 25 4 जा ये हो गया 4, 4 से डिवाइड किया 2, तो यहाँ पर फाइनली कितना आ जाएगा, ये 305 इंटू 2 मीन्स कितना हो जाएगा 610। इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर आप देखो कितना आ गया 610। डायरेक्ट आंसर आया कि नहीं आया। बस हमें ये पता था कि 3 इयर्स का जो एस आई सी आई का डिफरेंस होता है वो क्या होता है बच्चों, D equal P R square upon hundred square into three hundred plus R upon hundred. बस इस फॉर्मेट पर हमने सब चीज़ों की वैल्यू रखी, प्रिंसिपल की, रेट ऑफ interest, टाइम, और इसको सॉल्व कर लिया तो ये हमारा डिफरेंस आ गया। अब दूसरा क्वेश्चन भी देख लेते हैं क्या है। If the difference between C I and S I for 5000 for 2 years is rupees 24, find the rate of interest. कह रहे हैं कि पाँच हज़ार रुपये पर 2 वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर कितना है, 24 रुपये है। तो जो रेट ऑफ interest है वो कितना होगा, रेट ऑफ interest बताना है। तो देखिए यहाँ पर डिफरेंस कितना दिया है भाई, 2 साल का एस आई सी आई का डिफरेंस का फार्मूला क्या होता है, D equal P into R square upon hundred का स्क्वायर, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर वैल्यू रखेंगे, डिफरेंस कितना दिया है 24, डिफरेंस की जगह क्या हो गया बच्चों 24 इक्वल प्रिंसिपल कितना है 5000 into R square, rate of interest कितना है निकालना है, आर स्क्वायर अपॉन कितना हो जाएगा 100 का स्क्वायर, ठीक है ना, 100 का स्क्वायर। सॉल्व करेंगे कितना हो जाएगा 24 equal 5000 into R square upon 100 into 100, 100 into 100, 20 20 cancel, 50 से डिवाइड किया 2, 24 से 2 से क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आर स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी 24 इंटू दो अड़तालीस, फोर्टी एट। तो रेट ऑफ interest क्या हो जाएगा approx seven percent, approx seven percent per annum. भाई 49 का अगर 49 होता है आर स्क्वायर की वैल्यू 49 होती तो आर की वैल्यू 7% आती, तो यहाँ पर क्या आ रहा है आर स्क्वायर की वैल्यू 48 तो अप्रॉक्स 7% आ जाएगा। ब्याज की दर क्या आ जाएगी लगभग 7%, 7% पर एनम। तो इस तरीके से देखा आपने कि ये जो दो फॉर्मेट हमने बताए हैं, 2 साल का डिफरेंस और 3 साल का डिफरेंस सी आई और एस आई का, इस पर बच्चों डायरेक्ट, आ, क्वेश्चन बनते हैं।
कभी रेट ऑफ interest पूछ लिया जाएगा, कभी डिफरेंस पूछ लिया जाएगा, कभी प्रिंसिपल। बस आपको डायरेक्ट वैल्यू सबकी सब्सटीट्यूट करनी है, सॉल्व करना है। बाकी इनको नोट कर लीजिएगा, बहुत अच्छे से इनको नोट कर लीजिएगा कि दो साल का एस आई सी आई का डिफरेंस क्या होता है, P into R square upon hundred square, और थ्री ईयर्स का जो डिफरेंस होता है एस आई सी आई का वो होता है P R square upon hundred square into R plus hundred upon R plus three hundred upon hundred. Clear है ना? तो इस तरीके से बच्चों ये क्वेश्चन था। चलिए अब हम लोग बात करते हैं अपने नेक्स्ट टाइप क्वेश्चंस की। नेक्स्ट टाइप क्वेश्चंस देखते हैं क्या है। चलिए बच्चों देखिए, एक बहुत बढ़िया सा आपके सामने क्वेश्चन लिखा है, find the compound interest for one and half years for rupees twenty four thousand with rate of interest ten percent per annum while interest compounded half yearly, while compound while interest compounded half yearly. मतलब क्वेश्चन में ये बोला गया है कि चौबीस हजार रुपये पर डेढ़ वर्षों का, वन एंड हाफ, डेढ़ वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से क्या होगा, जबकि ब्याज प्रति छमाही संयोजित होता है, हर छह महीने पे संयोजित होता है। ब्याज कैसे कंपाउंड हो रहा है, ब्याज कैसे ऐड हो रहा है, हर छह महीने पर, है ना। कभी वार्षिक बोल देता है, कभी हाफ ईयरली बोल देता है, कभी क्वार्टरली बोल देता है। कैसे सॉल्व करेंगे देखिए बच्चों, जो इसका बेसिक फार्मूला होता है compound interest का वो क्या होता है, A equal P one plus R by hundred की पावर एन होता है, होता है ना। यहाँ पर हमसे पूछा गया है interest. एक बात बताओ, जो अमाउंट ए है इसको हम ब्याज के रूप में कैसे लिख सकते हैं? अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस interest होता है ना। ए इक्वल क्या होता है, अमाउंट, अमाउंट क्या होता है, मूलधन प्लस ब्याज। तो ए की जगह हमने पी प्लस आई लिख दिया, इक्वल क्या हो गया, P one plus R by hundred की पावर क्या हो गया बच्चों, एन। अब इस पी को इधर कर देंगे तो सीधा सीधा interest आ जाएगा, ये पी उधर चला जाएगा तो पी कॉमन हो गया, one plus R by hundred की पावर एन माइनस वन, ये हो गया। ब्याज कह रहा प्रति छमाही संयोजित होता है, ब्याज जो है वो हर सिक्स मंथ पे ऐड होता है। तो बताइए one and half year, one and half year का मतलब कितना हुआ, छः छः महीने पे अगर हो रहा है तो छः महीने छः महीने एक साल और आधा साल में एक छः महीने और, तो इसको हम बोल सकते हैं three half year, three half year हो गया ना। मीन्स जहां पर हम एन की बात कर रहे हैं वहां पर हमें वैल्यू क्या रखनी है, थ्री रखनी है। क्यों, थ्री हाफ ईयर कंप्लीट होंगे वन एंड हाफ ईयर में। डेढ़ साल में कितनी छमाही कंप्लीट होंगी, तीन। भाई छह महीने छह महीने छह महीने, तभी तो डेढ़ साल बनता है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि एन की जो वैल्यू ली जाएगी वो तीन ली जाएगी। कितनी ली जाएगी, तीन ली जाएगी। Is that clear? तो बस अब इसके बाद हम लोग को यहाँ पर वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है, सॉल्व करना है। देखिए कैसे सॉल्व होगा। देखिए आई निकालना है interest इक्वल पी, प्रिंसिपल कितना है बच्चों twenty four thousand, twenty four thousand into one plus rate of interest कितना है टेन परसेंट, टेन अपॉन कितना हो गया हंड्रेड। और जब हाफ ईयरली होता है तो एक साल में दो छमाही होती है तो हंड्रेड की जगह टू से इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, है ना, क्योंकि एक साल में कितनी छमाही होती है दो, तो यहाँ पर टू इंटू हंड्रेड होता है। क्वार्टरली की बात करता है तो एक साल में चार क्वार्टर होते हैं तो यहाँ हंड्रेड के साथ फोर से मल्टीप्लाई करते हैं, बस ये ध्यान रखना। और एन की वैल्यू हम पहले बता चुके हैं, एन की वैल्यू क्या लेनी, थ्री माइनस वन, इसको सॉल्व करेंगे तो I इक्वल क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड इंटू ये हो जाएगा बच्चों एक जीरो एक जीरो कैंसिल, ट्वेंटी, टेन इंटू टू ट्वेंटी, ट्वेंटी वन जा ट्वेंटी एंड वन, ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी, ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी का क्यूब माइनस वन, ये होगा। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, इधर सॉल्व कर लेते हैं तो ये हो जाएगा बच्चों I equal twenty four thousand into twenty one का क्यूब, ट्वेंटी वन का क्यूब अपॉन ट्वेंटी का क्यूब माइनस वन, है ना। तो ये हो जाएगा आपका twenty four thousand into twenty one का क्यूब करेंगे तो ये आ जाएगा आपका four forty one into twenty one. भाई ट्वेंटी वन का स्क्वायर फोर फोर्टी वन होता है, इंटू ट्वेंटी वन कर दिया, अपॉन ट्वेंटी का क्यूब ये होता है एट थाउजेंड माइनस वन, कितना हो गया ट्वेंटी फोर थाउजेंड इंटू ये कितना होगा इक्कीस से कम इक्कीस एक दो इक्कीस को चौरासी और दो छियासी मतलब छः आठ इक्कीस को चौरासी आठ बानवे, nine two six one upon eight thousand minus one. तो फाइनली क्या हो जाएगा ये twenty four thousand into nine two six one minus eight thousand, तो कितना हो गया one two six one upon eight thousand, ये आ जाएगा बच्चों, आएगा कि नहीं आएगा। अब इसको सॉल्व करना तो देखो थ्री जीरो थ्री जीरो ऐसे कैंसिल, एट से डिवाइड किया थ्री आ गया, मीन्स कितना आएगा three into one two six one कितना हो गया थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन मीन्स एट, वन ट्वेल्व थ्री जा thirty six and one thirty seven. तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर बच्चों क्या आ जाएगा थ्री सेवन एट थ्री रुपीज़, कितना आ जाएगा थ्री सेवन एट थ्री रुपीज़। तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो कितना होगा थ्री सेवन एट थ्री रुपीज़। ठीक है, कैसे किया गया समझ में आया। देखिए हमें बेसिक फार्मूला पता था A equal P one plus R by hundred की पावर एन होता है, लेकिन यहाँ पर हमसे सीधे क्या पूछा गया था, क्या पूछा गया था बच्चों, interest. तो अमाउंट को हमें interest में बदलना है तो अमाउंट की जगह हम क्या लिख सकते हैं, P प्लस आई, क्योंकि मिश्र धन हमारा क्या होता है, मूलधन प्लस ब्याज होता है। तो ये A की जगह क्या हो गया, P plus I equal P one plus R by hundred की पावर एन। P को इधर कर देंगे तो ये I equal क्या हो जाएगा, P कॉमन हो जाएगा, और इधर क्या बचेगा, one plus R by hundred की पावर एन माइनस वन। अब हमें n की वैल्यू क्या लेनी है, देखिए टोटल टाइम दिया वन एंड हाफ ईयर, डेढ़ साल का, जबकि ब्याज हर छमाही संयोजित होता है, तो छमाही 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 तीन छमाही बन के तो डेढ़ साल मेंटेन होगा। वन एंड हाफ ईयर कैसे मेंटेन होगा, जब थ्री हाफ ईयर होंगे, means one and half year का मतलब हुआ थ्री हाफ ईयर, डेढ़ साल का मतलब क्या हुआ, तीन छमाही या तीन हाफ ईयर। तो मीन्स हमें एन की वैल्यू क्या लेनी थी, थ्री। और एक चीज़ और ध्यान रखना, जब ब्याज छमाही होता है तो जब अपॉन में यहाँ पर हंड्रेड करते हैं तो उसमें टू से मल्टीप्लाई हो जाता है। क्यों? क्योंकि एक साल में दो छमाही होती है। अगर क्वार्टरली की बात करता है तो हंड्रेड में चार से मल्टीप्लाई हो जाती है। क्यों? क्योंकि एक साल में चार क्वार्टर होते हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से सबकी वैल्यू रखिए और बच्चों यहाँ धीरे धीरे करके सॉल्व कर गए। सॉल्व करते करते फाइनल आंसर हमारा क्या आ गया, थ्री सेवन एट थ्री रुपीज़। तो इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व किया गया। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। और अब हम लोग बात करेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की।